आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे इसका orthographic projection बनाने के लिए। पिछले क्लास में हम लोगों ने सीखा था isometric projection बनाने के लिए, जो भी आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है। यदि आपने अभी तक उस projection को नहीं देखा है तो आई बटन पे जाकर देख सकते हैं वो किस तरह से बनाया जाता है। और यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें, पास में बने बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि अपलोड होने वाला वीडियो आप लोग आसानी से पहुंच सके। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और कमेंट जरूर करें, उससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है और हम लोग एक नया वीडियो बनाने के लिए तैयार रहते हैं। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं और सीख लेते हैं orthographic projection को बनाना। इस isometric projection को orthographic projection में बदलने के लिए सबसे पहले देखना होता है कि इसका एलिवेशन किधर से बना हुआ है। तो यहाँ आप देख रहे हैं लिखा हुआ एलिवेशन, यहाँ पे फ्रंट भी लिखा रह सकता है और या नहीं तो एक्स का चिन्ह भी रह सकता है। उसके लिए क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि एक्स को फ्रंट मान के फ्रंट, साइड और टॉप बनावें। तो इस तरह से। और सबसे पहले हम लोग को ऑल ओवर लेंथ देख लेना है, जिसका कि लेंथ है 75। चौड़ाई की बात करते हैं तो यहाँ पे 63 और ऊंचाई की बात करते हैं तो यहाँ पे 50। तो फ्रंट यदि हम लोग देखते हैं तो फ्रंट से क्या दिखता है ये देखना जरूरी है और समझना जरूरी है। वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें यदि आप चाहते हैं सीखना, यदि आप बिगिनर हैं तो। यदि आपको पहले से पता है तो आप वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। हर हमेशा याद रखेंगे, फ्रंट में देखने से दो चीज़ दिखता है, जॉब का लंबाई और ऊंचाई। यही दो चीज़ आपको फ्रंट में बनाना है। साइड में जब आप देखेंगे तो जॉब का चौड़ाई देखेंगे और टोटल ऊंचाई देखेंगे। इसी प्रकार टॉप व्यू जब आप बनाएंगे तो जॉब का लंबाई और चौड़ाई, ये दो चीज़ आप देख के बनाएंगे। इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ जो कि बनाने में आप लोगों को बहुत सहायता प्रदान करेगा। कुछ पॉइंट्स है उसको जरूर आप याद रखेंगे। isometric projection से orthographic projection बनाते समय कुछ डिग्री है जिसको परिवर्तन हम लोग कर देते हैं। सिंपल जो है 30 डिग्री में लाइन, उसको कन्वर्ट करके 180 डिग्री करेंगे। 90 डिग्री 90 डिग्री में ही रहता है। 150 डिग्री का जो लाइन है उसको कन्वर्ट करके 180 डिग्री में कर देंगे। 90 डिग्री 90 डिग्री ही रहेगा। और टेपर लाइन जो भी है अपने अनुसार पॉइंट टू पॉइंट टेपर ही मिलाया जाता है, इसको हर हमेशा आप याद रखेंगे। दूसरा है फ्रंट व्यू का हाइट जितना होगा साइड का हाइट भी उतना ही होगा। साइड जितना चौड़ा होगा टॉप व्यू आपका उतना ऊंचा होगा। फ्रंट व्यू के जस्ट ऊपर या फिर नीचे टॉप व्यू बनता है एकदम 90 डिग्री। यदि आप फर्स्ट एंगल projection में बना रहे हैं तो टॉप व्यू आपका नीचे बनेगा, यदि आप थर्ड एंगल projection में बना रहे हैं तो टॉप व्यू आपका ऊपर बनेगा। और साथ में कुछ चेंजेज होते हैं जिसको हम लोग फर्स्ट एंगल में जब बनाएंगे उस समय बात करेंगे। फिलहाल हम लोग शुरू करते हैं इस ड्राइंग को बनाने के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग Set Square को सेट कर लेंगे।
इसके बाद 75 है आपका फ्रंट के तरफ से, तो 75 आप मेजर करेंगे और पॉइंट लगा देंगे 75 का इस तरीका से, और लाइन आप ड्रॉ करेंगे 75 का सबसे पहले। इसके बाद इस लाइन से थोड़ा सा नीचे हम लोग Set Square को स्लाइड करेंगे और फिर 90 डिग्री से इस तरह से चेक कर लेंगे। अब हाइट इसका एक तरफ से आप यहाँ देख रहे हैं 50 है और दूसरा तरफ से 12 है। तो चलिए हम लोग टेपर पहले बना लेते हैं। इस तरफ से 50 है तो 50 मेजर करेंगे और 50 का लाइन इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करते समय 3 या 4 बार आप निश्चित रूप से लाइन को खींचेंगे, जिससे आपका लाइन का थिकनेस हर हमेशा बराबर बना रहेगा। अदरवाइज आपका लाइन थिकनेस अच्छा नहीं रहेगा और लाइन थिकनेस मेंटेन नहीं होता है। और मैं फिर रिकमेंडेड करूंगा इस तरह से मैकेनिकल पेंसिल ही यूज करें, जिससे कि आपका ड्राइंग खूबसूरत बनेगा। देखिए अब जिस प्रकार हमने isometric projection में पॉइंट टू पॉइंट टेपर को मिलाया था, उसी प्रकार यहाँ हम लोग पॉइंट टू पॉइंट टेपर को मिला देंगे और लाइन को यहाँ डीप कर देंगे। देखिए ये आपका टेपर बन चुका है। अब 90 डिग्री सेट कर लिए हम। यहाँ से 25 एक लाइन गया हुआ है, फिर बीच में गैपिंग 25 है, दूसरा लाइन गया हुआ है। तो हम लोग 25 मेजर करेंगे और इस पॉइंट से 25 पर पॉइंट लगा देंगे और फिर दूसरा 25 पर हम लोग पॉइंट लगा देंगे। अब 90 डिग्री में देख रहे हैं यहाँ पे लाइन आपका मिला हुआ है, दो लाइन, इस दोनों लाइन को हमको 90 डिग्री में यहाँ पे मिला देना है। ये पहला लाइन और बीच में गैपिंग है, दूसरा लाइन को मिलाने के बाद ये गैपिंग खुद ब खुद आपका बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा इस तरह से बन गया। इसके बाद यहाँ पे बनना है, ये जो आप देख रहे हैं 16 हाइट पर है। तो चलिए इसको हम लोग बना लेते हैं। इसके लिए इस तरफ से लाइन यहाँ पे 12 दूरी पे दिया हुआ है, तो हम लोग इस लाइन पे 12 मेजर कर लेते हैं। यहाँ से आप 12 मेजर कर सकते हैं डायरेक्टली। पॉइंट पर मैंने इसको रख दिया 12 पर। अब यहाँ से इसका हाइट 16 था तो 16 मेजर कर लेना है। इस पॉइंट से मैंने 16 मेजर कर लिया, इस तरह से लाइन दे दिए। अब यहाँ से मेरा यह लाइन 30 डिग्री में जा रहा था तो ये भी कन्वर्ट हो जाएगा 180 डिग्री में, जो जाके सीधा मिल जाएगा। 90 डिग्री का होना जरूरी है, नहीं तो आपका लाइन टेढ़ा हो जाएगा।
इस तरह से Set Square को आप पहले सेट करके देख लें, बिल्कुल सही होना चाहिए। और इसको बेस में लगाने के बाद इस तरह से आप इसको स्लाइड करेंगे और इसके पॉइंट पर रख के इसको मिला देंगे, इस तरह से इसको मिला देंगे। तो ये देखिए आपका इस तरह से यहाँ पे बन गया। इसमें कुछ हिडन लाइन बनेंगे जो कि मैं लास्ट में आपको शो करूंगा, तब तक आप सोचिए और कमेंट में लिखिए हिडन लाइन कहाँ पे बनेगा। इसी प्रकार अब हम लोग साइड व्यू को बनाते हैं। साइड व्यू के लिए फिर इसको बेस में लगाएंगे और यहाँ के बीच का गैप कुछ मेंटेन करके हम लोग जरूर रखेंगे। 63 है हमारा, 63 पहले हम लोग मेजर कर लेते हैं। इस तरह से आप 63 मेजर कर लेंगे और यहाँ पर 2 पॉइंट पुनः 63 का हम लोग दे के लाइन को ड्रॉ करते हैं। अब इसको फिर हम लोग थोड़ा सा नीचे करेंगे, फिर लाइन खींचने में सुविधा होती है और 90 डिग्री से मैच कर देंगे। आप बनाते समय स्टार्टिंग में बार बार 90 डिग्री से मैच करके रखिएगा, अन्यथा आपका सारा लाइन टेढ़ा हो जाएगा और सारा आपका बना हुआ ड्राइंग बेकार हो जाएगा। हाइट फ्रंट के बराबर होता है तो इसका 50 है, तो हम लोग 90 डिग्री यहाँ पे सेट करेंगे और 50 मेजर कर लेंगे। ये इस पॉइंट पर मैंने 50 मेजर कर लिया और इसको पॉइंट लगा दिया। फिर लाइन ड्रॉ करना है। दूसरे छोर पर भी आपको स्लाइड करके ले जाना है और यहाँ से भी 50 मेजर कर लेना है, यहाँ भी आपको ड्रॉ कर देना है। साइड से जब देखेंगे तो यहाँ देखेंगे बीच में हमारा गैपिंग है, इस गैपिंग को मेंटेन कर रहा है ये कितना, 12। तो चलिए हम लोग इसको पहले बना लेते हैं। दोनों तरफ से 22 गैप है, इस 22 को हम लोग पहले मेजर कर लेंगे। जहाँ से आपको सुविधा बुझाता है वहाँ से आप मेजर कर लीजिए। 22 इस ओर से 22 और दूसरे तरफ से भी 22 मेजर कर लेंगे तो आपका बीच में 19 आ जाएगा। ये हमने दोनों ड्रॉ कर दिया। अब इसको नीचे स्लाइड कर लेंगे हम लोग और 90 डिग्री से पुनः मैच कर लेंगे। जब भी आप Set Square को अपने जगह से इधर उधर स्लाइड करें जरूर से है 90 डिग्री मैच कर लें। अब यहाँ से हम लोग को 12 नीचे जाना है तो फिर से हम लोग मेजर कर लेंगे और इस पॉइंट से नीचे 12 यहाँ पर लाइन ड्रॉ करेंगे, इस ओर भी और पुनः इस दोनों पॉइंट को आप चाहे तो इसके स्लाइड करके मिला सकते हैं। ये आपका पोर्शन यहाँ पे बनके रेडी है। अब इसके साथ और भी जो लाइन है उसको भी देखना है और लाइन को भी साथ में सीधा करना है, ये ज़रूरी है। अब देखिए इधर से जब देख रहे हैं तो ये 12 आपका नीचे से बेस में दिख रहा है, तो यहाँ पे 12 हमारा पहले से बना हुआ है, चाहे तो इसके बराबर आप रख के लाइन खींच सकते हैं, अदरवाइज आप 12 मेजर करेंगे। ये 12 मेजर किया हुआ है और दोनों पॉइंट पर आप इस तरह से मार्क करके भी लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। देखेंगे ये हमारा, मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दिया, ये हमारा 12 का बन गया। इसके साथ अब हमें इस स्लॉट को बनाना है, जो कि इधर से देखने के बाद ये भी बनेगा और साथ में ये भी हमारा बनेगा। तो इसको बनाने के लिए हम लोग कैसे बनाते हैं, चलिए इसको पहले देख लेते हैं, फिर हम लोग स्लॉट को बनाएंगे। तो ये इसके रिलेशन से हम लोग बनाएंगे, यहाँ पे हम लोग जो बनाए हुए हैं इसका रिलेशन से इसको बना सकते हैं। तो सिंपल है, उसके लिए यहाँ से हम लोग जो दूरी है उसको ले लेंगे और इसका रिलेशन को आगे बढ़ाएंगे। इसका बेस यहाँ से जो इसका है इसको आगे बढ़ाएंगे और एक साइड से हमें 19 छोड़ना है, तो 19 पहले मेजर कर लेंगे। इसमें बिल्कुल आसान है, ये मैंने 19 मेजर कर लिया, यहाँ पे पॉइंट दिया मैंने। इसके बाद है 25, तो 25 भी मेजर कर लेंगे। तो चलिए इसको हम लोग पहले लाइन से मिला देते हैं। इसके बाद हाइट है 16, तो हम लोग नीचे आएंगे, Set Square को सेट करेंगे और हाइट 16 यहाँ से मेजर कर लेंगे। ये हमारा 16 हो गया। इस पॉइंट से हम लोग 16 ऊपर आएंगे और लाइन को ड्रॉ कर देंगे और यहाँ से भी लाइन को ड्रॉ कर देंगे। दोनों सीधे में देखेंगे ये आ जाएगा और दोनों लाइन को हम लोग यहाँ से इस तरह से मिला देंगे। तो देखेंगे ये हमारा पोर्शन बन के रेडी है। अब हमें साइड का ये गैपिंग को बनाना है, इसके लिए हम लोग Set Square को स्लाइड करेंगे और यहाँ पे ले आएंगे ये वाले 25 पर। आप डायरेक्टली 25 यहाँ से मेजर भी कर सकते हैं, इससे बेहतर होगा कि आप इसको स्लाइड करेंगे और देख लेंगे कि 90 डिग्री आपका Set Square है या नहीं है। बिल्कुल 90 डिग्री में सेट है अभी। अब इसके यहाँ से जो स्लॉट है वो 12 है, तो 12 आपको मेजर करना होगा और इस पॉइंट से 12 आप अंदर की ओर लाइन को ड्रॉ करेंगे।
Then और इसको स्लाइड करेंगे ऊपर की ओर। यहाँ पे आपको आना है इस पॉइंट पर, जो कि इस टेपर का यहाँ से रिलेशन गया हुआ है, आप देख रहे हैं ये टेपर का रिलेशन यहाँ से गया हुआ है। तो हम लोग यहाँ टेपर पर सेट कर लिए इसको और इसको ऊपर ले आए। फिर हम लोग 90 डिग्री को चेक कर लेंगे क्या हम लोग का Set Square 90 डिग्री है या नहीं है। तो बिल्कुल इसको ये चेक करना जरूरी है और साथ में आप इसके रिलेशन को ड्रॉ करेंगे। फिर यहाँ से 12 आपको आना है और ड्रॉ करेंगे यहाँ से 12। Then set square को नीचे ले जाएंगे, सेट करेंगे 90 डिग्री और इस दोनों पॉइंट को आप यहाँ से इस तरह से मिला देंगे। यहाँ भी कुछ हिडन लाइन होंगे, यदि आप समझ पा रहे हैं तो उस हिडन को बताइए कमेंट में कहाँ पे हिडन होगा, अदरवाइज हम लोग लास्ट में हिडन को क्लियर करने वाले हैं। इसके बाद हम लोग टॉप व्यू को बनाएंगे तो याद रखेंगे कि ये गैपिंग यहाँ जो फ्रंट और साइड के बीच में है, यही गैपिंग हम लोग मेंटेन करेंगे टॉप में, जिसके लिए हम लोग को इस दोनों के बीच का गैप मेजर कर लेना है। इसको आप पहले भी मेजर करके बना सकते हैं। यहाँ मैंने मेजर कर दिया। अब इस पॉइंट से हम लोग को 90 डिग्री पुनः सेट कर लेना है और साइड जितना चौड़ा होगा टॉप हमारा उतना ही ऊंचा होगा। तो साइड की चौड़ाई यहाँ 63 है, तो हम लोग 63 को मेजर करेंगे और जो हमने पॉइंट रखा था उस पॉइंट से इस यहाँ पे हम लोग ड्रॉ कर देंगे और ये 3। अब हम लोग को इस ओर लाइन ड्रॉ करना है जो कि हमारा 75 है। तो चलिए 75 पहले मेजर कर लेते हैं। Set Square को स्लाइड करके ले जाएंगे हम लोग ऊपर और यहाँ पे चेक कर लेंगे 90 डिग्री हमारा लाइन है या नहीं, क्योंकि ये यदि आप चेक नहीं कीजिएगा तो आपका ये लाइन जब आप ड्रॉ करेंगे तो टेढ़ा हो सकता है। तो उसके बाद 75 का हम लोग यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। इसके बाद इस पॉइंट से आप ये 63 जो हमने पहले मेजर किया था उसको इस तरह से यहाँ पर पॉइंट कर देंगे। ये हमारा 63 और इस लाइन को हम लोग जाके पुनः मिला सकते हैं। अब आवश्यकता अनुसार कोई लाइन को यदि मिटाना होगा तो हम लोग उसको मिटाएंगे। ये हमारा टॉप का बन गया। इसके अंदर अब हमें वर्क करना है, जिसके लिए यहाँ से हम देखेंगे टॉप से तो देखेंगे स्लॉट हमारा बना हुआ जो कि 25 इधर से और 25 इधर से है, यहाँ पे स्लॉट बना हुआ है। सो हम लोग मेजरमेंट करेंगे 25 और पुनः 25 यहाँ से मेजर कर लेंगे। Set Square को सेट करेंगे 12 था तो यहाँ से 12 हम लोग इसको मेजर करके लाइन को ड्रॉ करेंगे। दूसरे पॉइंट से पुनः सेट करेंगे Set Square, और यहाँ से भी 12 को हम लोग मेजर करके लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। इस दोनों लाइन को हमें मिला देना है। ये स्लॉट हमारा बन गया। एक्स्ट्रा लाइन जो हमने खींचा था, चूँकि यहाँ बीच में खाली है, इसको आप पहले पतला लाइन भी खींच सकते थे। इस तरह से इसको इरेज कर देना है। तो बेहतर होगा कि पहले आप यहाँ पे हल्का लाइन ही खींचें तो आपका ड्राइंग गंदा होने से बच जाएगा। ये हमारा हो गया एक तरफ से। अब हमें ये वाला पोर्शन बनाना है, जिसके लिए हमारे पास रेफरेंस है फ्रंट का। तो चलिए इसको हम लोग बनाते हैं। इस तरह से 90 डिग्री सेट करने के बाद इसका रेफरेंस हम लोग सीधा लेके ऊपर जा सकते हैं यहाँ से। तो सबसे पहले 19 हमें यहाँ से छोड़ना है, तो 19 को मेजर कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से 19 छोड़ा हुआ है। इसके बाद 25 है तो 25 आप मेजर कर सकते हैं, या इसी इधर से 19 को माइनस कर सकते हैं, जैसे आपको सुविधा हो उस तरह से बना सकते हैं। लाइन को ड्रॉ करेंगे। आगे की ओर हमें कितना दूर जाना है उसका कोई यहाँ पे मेजरमेंट नहीं है, जिसके लिए रिलेशन हम लेंगे यहाँ पर ये वाला पॉइंट से, ये वाला पॉइंट से हम लोग रिलेशन ले रहे हैं ऊपर की ओर। तो चाहे तो आप यहाँ से 19 फिर से मेजर कर सकते हैं अपनी सुविधा के लिए, अदरवाइज आपको रिलेशन को लेके आगे बढ़ना है। चाहे तो आप इस पॉइंट से 19 मेजर कर सकते हैं, then 25 फिर यहाँ से आप मेजर कर सकते हैं जल्दी से बनाने के लिए, अदरवाइज रिलेशन से खींचना होगा क्योंकि एग्जाम में टाइम कम रहता है, तो उस हिसाब से आपको अपना माइंडसेट तैयार करके रखना है। फिर दोनों पॉइंट को हम लोग इजीली पॉइंट को मिला देंगे। तो ये देखेंगे हमारा टॉप से देखने के बाद ये वाला पोर्शन यहाँ पे बनके रेडी है। अब हमें यहाँ पर बनाने के लिए, ये भाग को दिखाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे क्लियर करना होगा, तब जाके हमारा ये टॉप में जाके बनेगा। तो हमने बोला था यहाँ कुछ हिडन लाइन छूटे हुए हैं, जिसके लिए सिंपल है, आप 12 मेजर करेंगे इस तरह से 12, देखिए इसका गैप जो है 12 है, that means इधर से देखने के बाद ये 12 आपका इसमें छुप जाएगा, दिखेगा नहीं। इसको दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे 12 मेजर किया और इसको सिंपली मिलाना है। 90 डिग्री सेट कर लेंगे कि लाइन आपका बिल्कुल नीचे वाला हॉरिजॉन्टल रहे, और इसको आप ड्रॉ करेंगे हिडन के रूप में।
हिडन लाइन जो 3-3 मिलीमीटर का होता है, बीच में गैपिंग 1-1 मिलीमीटर। जब भी आप हिडन को ड्रॉ करेंगे तो पहला हिडन टच होना चाहिए ये ऑब्जेक्ट लाइन से और लास्ट वाला हिडन टच होना चाहिए ऑब्जेक्ट लाइन से, बीच में आप गैपिंग देते हुए इसको आगे बढ़ेंगे। क्योंकि ये हिडन बनाना इसलिए ज़रूरी था कि जब हम यहाँ इसका दूरी को निकालेंगे विदाउट हिडन आपको वहाँ पे पता नहीं चलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस जो ऊपर में लिखा हुआ है 22 और 22 इसको डिडक्ट कर लेते हैं। लगा दिया इस ओर से 22 यहाँ पर मैंने पॉइंट लगा दिया। इसके बाद इस लाइन को कितना दूर आगे खींचना है इसके लिए हमने यहाँ पे इस हिडन का रेफरेंस लेके आगे बढ़ेंगे। तो देखिए हमारा यहाँ से हम इसको हल्का लाइन देके छोड़ रहे हैं जिससे कि हमको बनाने में सुविधा रहे। अब Set Square को आगे स्लाइड करेंगे, ये करना जरूरी है, मैं बार बार बता दे रहा हूँ आप लोग को, नहीं तो लाइन आपका बिल्कुल टेढ़ा हो जाएगा। या आप चाहें तो बेस में Set Square को लगा के लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं। अब ये हमारा पहला, then इसको और स्लाइड करेंगे ऊपर और पुनः इसको चेक कर लेंगे। अब ये दूसरा लाइन हमारा यहाँ से, ये हमारा जो थिन लाइन था इस थिन लाइन को आप अब यहाँ से थिक लाइन में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा लाइन जो है उसको आप रिमूव कर दीजिए। थिन लाइन रहने से यही सुविधा होता है, जब हम लोग रिमूव करते हैं तो बिल्कुल पता। तो हमारा ये टॉप व्यू भी बन गया। अब हम लोगों ने बात किया था यहाँ पर कि इस व्यू में एक हिडन होना है, उसके लिए तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए जब आप इसको इस तरफ से देखेंगे तो ये भाग, ये लाइन जो है इस खाली स्थान को यहाँ पे बंद कर देता है, जो कि इधर से जब देखते हैं तो ये वाल जो है इसके सामने आके ज्वाइंट कर जाता है, जिसके लिए यहाँ पे फुल लाइन हो गया। बट यहाँ जो एज बन रहा है ये एज, इसी प्रकार यहाँ पे भी एज बन रहा है। तो इस पॉइंट से नीचे की ओर जहाँ तक भी इसका नीचे दूरी है वहाँ तक आपको खाली स्थान है, जिसको दिखाने के लिए हम लोग को इस पॉइंट से रख के यहाँ से हिडन लाइन शो करना होगा और ये हिडन आपका यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर आपका फ्रंट, साइड और टॉप क्लियर हो चुका है। अब हम लोग डायमेंशन करने के बाद इसको दिखाते हैं। तो मैंने इसका टोटल डायमेंशन कर दिया है, आप लोग देख रहे होंगे, डिस्प्ले हो रहा होगा। तो आप लोग भी इसी तरह से डायमेंशन करेंगे अलाइन सिस्टम में। और साथ में यहाँ पे सिंबल ऑफ projection बना हुआ है, आप देख पा रहे हैं। ये सिंबल ऑफ projection भी बनाना ज़रूरी है। ये थर्ड एंगल में है तो थर्ड एंगल का मैंने सिंबल ऑफ projection बनाया है। इसका एक अलग से सेपरेट वीडियो आप लोग को मिलेगा, वहाँ पे आप सीख सकते हैं कि किस प्रकार से सिंबल ऑफ projection बनाते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ नए सेशन में। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद।